आज मैं आपके साथ सेयर कर रही हूँ भींडी की भुजिया मैं आपको बताऊंगी बिना प्याज और लसुन के साथ यह बहुत टेश्टी बन कर तैयार होती है और बहुत आसान तरीके से यहाँ पर मैंने इसे आज बनाया है हाई एवरिवन प्रेणना डिलिसियस पूर में आपका स्वागत है तो चली हम रेस्पिश शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने एक कडाई लिया है और कडाई को हमने गरम कर लिया है यहाँ पर हमने वन टेवल स्पून आयल एड़ किया है यहाँ पर हम mustard oil में बना रहे हैं, half table spoon हमने जीरा add किया है, half table spoon हमने hing डाला है और बारी कटी हुई हरी मिर्च एक डाला है, और सभी चीजों को अच्छी तरह हम यहाँ पर सौते कर लेंगे, अब हम यहाँ पर 200 gram हमने भिंडी लिया है, भिंडी को हमने गोल सेप में यहाँ पर इसमें add करेंगे नमक और हल्दी, नमक आप एक चमच यहाँ पर add किया है हमने, और हल्दी हमने half चमच यहाँ पर add किया है, और सभी चीजों को अच्छी तरह 1 मिनट तक high flame पर हम इसे भून लेंगे, अब गैस का flame हम low कर देंगे, और 5 से 6 मिनट तक भिंडी को हम पकने दें कि हमारी भिंडी अच्छी तरह पक जाए, फ्रेंट भिंडी हमारी बन कर तयार है, तो हम गैस का flame आफ कर देंगे, और आप इसे गरमा गरम परोज सकते हैं, पराठे, रोटी, दाल, चावल किसी के साथ आप खा सकते हैं, खाने में बहुत ही टेश्टी लगती है, और यह र तो like, share and channel को subscribe कर दीजिए और well icon दवा दीजिए दिससे कि आप latest video का update आपको मिल सके, thanks for watching.